रोज़ रोज़ क्या बनाएं कुछ समझ में नहीं आता। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है तो आज ये वाली रेसिपी ट्राई कर लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो Welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं और उसमें हल्का सा तेल लगा दिया है। तीन चार हरी मिर्चें हैं, इसमें भी तेल लगा देंगे, बिल्कुल हल्का हल्का सा लगाना है। और लहसुन मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है तो दो पूरा होल गार्लिक साबुत वाले जो लहसुन होते हैं उनको उसमें भी ऑयल की कोटिंग कर लेंगे। अब एक जाली में रख करके इनको भून लेंगे और इस तरह से भूनेंगे कि ये अच्छी तरह से पक जाएं चारों तरफ से। घुमाते रहेंगे इसको। तो ये बहुत ही बेसिक सी रेसिपी है, बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ, पर होती बहुत मज़ेदार है, हर घर में बनती है। लेकिन आज मैंने थोड़ा सा इसको बनाने के तरीके में थोड़ा चेंज किया है जिससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आया। तो बस इस तरह से भून लेंगे। छोटी चीज़ें जल्दी हो जाती हैं, उनको हटा लेंगे। और टमाटर में थोड़ा वक्त लगेगा तो उसको भी हम जब तक कि अच्छी तरह से ऊपर वाला छिलका काला नहीं होता तब तक भूनेंगे। अब यहाँ पर है एक बड़ा बैगन जो कि भरते वाला बैगन होता है, इसको धोकर के लिया है और अब इसमें बड़े-बड़े से कट लगा देंगे। इस तरह से इसमें हम चेक कर लेंगे कि कीड़ा वगैरह हो तो हटा दें। तो एकदम साफ़ बैगन है, कुछ कीड़ा नहीं है इसमें। मैंने चारों तरफ से इसको चेक कर लिया है। और अब इसमें भी ऑयल की कोटिंग कर देंगे अच्छे से और इसको भी भून लेंगे। अब इसको भूनेंगे तो भूनने के लिए इसमें वक्त लगेगा क्योंकि ये काफ़ी बड़ा है साइज़ में। तो अब इसको भूनने देंगे एक बर्नर पर और दूसरे साइड पर हम आगे की प्रिपरेशन करेंगे। बीच-बीच में इसको घुमाते रहेंगे। तो कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और उसमें डाल देंगे एक कप प्याज। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करेंगे। अगर आपको देसी खाना पसंद है तो कमेंट में ज़रूर लिखिए I love desi style cooking, या फिर अपनी लैंग्वेज में इसको लिखें। आधा कप मैंने मटर लिए हैं, ताज़े मटर हैं ये, साथ में नमक डाला है और इनको भी हम एक मिनट तक तेज़ आंच पर ऐसे भूनेंगे। इससे एक बढ़िया सा टेस्ट आता है। और अब भी आप देख रहे हैं मटर का कलर थोड़ा सा चेंज हुआ है। अब ढाँक करके इसको पाँच मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। इस बीच बैगन को भी मैंने घुमा दिया है और अब ये थोड़े ठंडे हो गए हैं। हमारा लहसुन, मिर्च और टमाटर, तो इनके छिलकों को निकाल देंगे, उनको साफ़ कर लेंगे। अब एक ग्राइंडिंग जार लिया है मैंने, इसमें डाल देंगे टमाटर। भुना हुआ टमाटर है ये, इसका छिलका निकाल दिया मैंने। और साथ में लहसुन, मिर्च, भुने हुए सारी चीज़ें और धनिया ले ली है मैंने जो कि डंठल के साथ है, इससे बढ़िया फ्लेवर आता है। एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पर ये मसाला हो गया है तैयार। अब यहाँ पर बैगन ऑलमोस्ट पक गया है, काफ़ी सॉफ्ट भी हो गया है ये, और आप देख रहे हैं थोड़ा सिकुड़ गया है। तो इसको भी हम ठंडा करेंगे थोड़ा सा और इसको छील लेंगे। तो ऐसे तो काफ़ी गर्म है और देख रहे हैं आप कि आसानी से छिल नहीं रहा।
पर क्योंकि मैंने उधर प्याज मटर चढ़ाए हुए हैं इसलिए जल्दी छीलना पड़ रहा, तो मैंने अपने हस्बैंड की हेल्प ली और उन्होंने हेल्प कर दी, इस जल्दी से इसको छील दिया। और अब इसको फटाफट से चाकू से ही काट लेंगे। तो कीमा टाइप का तैयार कर लेंगे इसका, मैश कर लेंगे इसको चाकू से। अब यहाँ पर मटर भी गल गए हैं और इसमें ये मसाला डाल देंगे। तो ये मसाला पीस कर डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आया। थोड़ी देर चलाएंगे और अब ये बैगन भुना हुआ इसको भी डाल देंगे। इसके साथ मिक्स करेंगे। तो जो थोड़े बहुत बड़े चंक्स हैं उनको मैश करते हुए मिक्स कर देंगे इसके साथ। बढ़िया सी खुशबू आ रही है सौंधी सौंधी। तो यहाँ पर मुझे भी नमक थोड़ा सा कम लग रहा था, मैंने थोड़ा और डाल दिया है और थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल दी है। इसको मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच पर अब ढक करके दो से तीन मिनट तक सिर्फ और पकाएंगे, जिससे इसमें सारे फ्लेवर्स अंदर तक बस जाएं। तो अभी ये बेसिक भरता तो तैयार है, पर इसको थोड़ा सा धनिया से भी गार्निश करेंगे और इसमें एक हल्का सा ट्विस्ट लाने के लिए मैं इसमें एक तड़का दे रही हूँ, जिससे इसका टेस्ट और भी बहुत ज़्यादा इन्हांस हो गया। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम गरम करेंगे तेल। तो मैंने सरसों का तेल लिया है और भरते में सरसों का तेल ही पड़ता है। एक मिर्च डाली, कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी और गर्मा गर्म तड़के को इसके ऊपर डाल दिया। ढाँक देंगे, क्योंकि कई बार ऐसे तो भरते में कच्चा तेल डाला जाता है, पर लोगों को पसंद नहीं आता कच्चे तेल का फ्लेवर। और मुझसे कई सारी ऐसी रिक्वेस्ट आ रही थी कि क्या हम तेल को पका करके डाल सकते हैं, तो बिल्कुल डाल सकते हैं। अगर आपको कच्चे तेल का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इस तरह से ट्राई करके देखें बैगन का भरता, आपको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ी बड़ी और मोटी रोटी बनाई है और साथ में लिया है घी। नींबू का रस ज़रूर निचोड़ें इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए, और इन्जॉय करें भरता रोटी घी के साथ, जो कि बहुत बहुत अमेजिंग बना है और देसी टेस्ट है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर मुझे बताइएगा। देखते रहिए Samad's Kitchen. Thank you.